नमो बुद्धाये, हम लोग काज सिखेंगे दीग निकाये में एक सुंदर उपदेश, ये सुंदर सूतर उपदेश का नाम है अगण्य सूत्र, क्या नाम है? अगण्य सूत्र, ये सूतर उपदेश से भगवान बुद्ध अच्ची तरह से समझाये हैं, इसी जीवन तता कल्यान के लिए सुंदर बाती, ये अगण्य सूत्र में ततागत ने बताया, ये पृतिवी नश्ट होने के बाद, ये धर्ती का जो मान, प्रानी, फिर मान रूप में कैसे बन जाता है? हम लोगों को ये सूत्र पदेश सीखने के बाद अच्ची तरह से समझ में आता है, बगवान बुद्ध ये पृतिवी, ये लोग, ये मान वजनम, ये सब कुछ के बारे में फुरा जान गए थे, उनका ये ज्ञान आस्चर है, हमें ये सूत्र पदेश से अच्ची तरह से स संसार में बहुत ही समय के बाद बगवान बुद्ध जो बताया गया सूत्र पदेश सुन्न में लगता है, बहुत सारे लोग बगवान बुद्ध की नाम ले करके, अपना अपना बात बोल करके, बगवान बुद्ध की उत्तम रास्ता को अपवित्र करता है, गंदगी बना इसलिए भगवान बुद्ध की नाम से अब इस संसार में जूट मूट उपदेश है। लेकिन भगवान बुद्ध प्रती कोई स्राद्धा नहीं है। अगर जो कोई भगवान बुद्ध की उपदेश उसी प्रकार से ही सुन लिया तो उन्हीं का जीवन में शांती मिल जाता है। ततागत भगवान बुद्ध की सूत्र उपदेश सुनने के बाद लगता है कि भुके आदमी कान अका के पेट भर गया जैसा सुक मिल जाता है। उयसा एक चमत कार भगवान बुद्ध की सूत्र उपदेश में हैं। लेकिन ऐसा सुक शांती मिल जाता हैं भगवान बुद्ध प्रती पसंद मन से सूत्र उपदेश सुननना पडेगा। ये सूत्र उपदेश करते समें बगवान बुद्ध थे स्व्रावस्ति में पूर्वा राम आस्रम में विशाकाने एक आस्रम बना दिया उपर तल्ला में पांसो कमरा है नीचे तल्ला में पांसो कमरा है एक हजार कमरा का एक सुन्दर आस्रम बना के आर महासंग बगवान बुद इत्या दि आर महासंग को पूजा की है विशाका है बहुत बड़ा परिवार के हैं वो बचपन से ही सोता पन हो गए जिस समय सोता पन हुई ही उस समय विशाका का उमर साथ साल उतना चोटा में वो भगवान बुद्ध की रास्ता को पकड ली है उस समय वासेठ एवां भारत द्वाज की दो भंतेजी उपसांपन होने के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे उपसांपन मतलब कोई भी आदमी भगवान बुद्ध की सासन में आके चीवर पहनेंगे तो उनको दस सील मिल जाता है आपको पांच सील है प्राणियों को हत्या नहीं करना है चोरी नहीं करना है वेबिचार नहीं करना है जूट नहीं बोलना है नशा नहीं करना है लेकिन बहनते लोगों को जीवन इसा नहीं प्राणियों को हत्या नहीं करना है चोरी नहीं करना है ब्रह्मचारी पालन करना है जूट नहीं बोलना है और नशा नहीं करना है दोपहर के बाद भोजन नहीं करना है सोना, चांदी, पैसा वागेर, इस्तमाल नहीं करना चाहिए, दस है, उपसां पन्न मतलब दोसो सताई सील को अपनाना पड़ेगा, निर्वान की रास्त पे जाने के लिए भगवान बुद्ध ये सील का नियम बना दिये, तो ये वासेट एवां भाराद वाच दोनों बनते वो दोसो सताई सील लेने के लिए सब कुछ सिखते सिखते रहते, उस दिन भगवान बुद्ध पूर्वाराम आश्रम में, जहां चाहें, वहां पे जाकर के चाक्रमन कर रहते, ये देखने के बाद वो दोनों बनते जी, कौन है वो, वासेट ठेवां भाराद दोनों बनते जी बात किया, वो देखी बगवान बुद्ध चाक्रमन कर रहे हैं, हम लोग भी वहां चलेंगे, अगर हम लोग वहां पे गायें तो बगवान बुद्ध जी से कुछ ना कुछ ज्ञान की बात सुन साकते हैं, ऐसे सोचके बगवान बुद्ध के बद बगवान बुद्ध जी से थोड़ा सा साइड होके ये दोनों भी साक्मन कर रहेते हम लोग भी इसा कभी कभी करते हैं न किसी साथ बात करना चाहिए थोड़ा बागल में जाकर रहें साइड में रहते हैं कुछ ना कुछ इसके बात बात में लग जाता है तो ये दोनों बहनतेजी देखने के बात भगवान बुद्ध उन लोग से पोच रहे हैं वासेठ आप लोग जो समाज में उंच जात माना जाता है उसी ब्राक्मन जात से आकर के चीवर पहन लिए है आप लोग ब्राक्मन परिवार से आकर के चीवर पहन लिये हैं इस कारण पर ब्राह्मन जात के लोग आपको दोस नहीं लगाता आपको डाटते नहीं है इसके बाद वासे टेवां भाराद द्वाज़ ये दोनों बहनते जी ने बताया थतागत बगवान बुद्ध जी ये ब्राह्मन लोग हम लोगों को हमेशा डाटते हैं गारी देते हैं बदनाम करते हैं भागवान बुद्ध पूछ रहे थे तो वासेट कैसे वे लोग आप लोगों को बदनाम करते हैं डाटते हैं तो वासिट भाराद द्वाज दोनों बांतेज बताते हैं भगवान बुद्ध जे वो ब्राह्मन लोग हम लोगों को इसी प्रकार डाटते हैं कि ब्राह्मन लोग ही स्रेष्ट होता है बाकि सबी लोग नीच है ब्राह्मन लोग ही वर्नन है उंच है बाकि सारे लोग हीन है ब्राह्मन लोग पवित्र है बाकि सबी लोग अपवित्र है ब्राह्मन मतलब महा ब्रह्मजी का बेटा है महा ब्रह्मजी का मुँ से जनम लिये है मुखतो जातं ब्राह्मन मतलब महा ब्रह्मजी उल्ट किया है मुँ से उन्हुंलोग पाया है, वे लोग ब्राह्मन है यह जो महाब्रह्मा मतलब कोille माना जाता है जैसे कि दुसरा दुसरा धर्म में इस्वर माना जाता है पुरा धर्ति बनाया, यह सब कुछ बना दिया वैसे ही है बहुत सारे लोग महा ब्रह्म को मानते है महा ब्रह्मजी ने ये सब कुछ बना दिया है इसलिए लोग कहते है सब कुछ सर्वबलधारी सर्वज्य सर्वेश्वर वो महा ब्रह्मजी का मुँ से निकल गया है ब्राह्मन जात की लोग ऐसे है तो ब्राह्मन लोग महा ब्रहमजी का मुँ से निकल गया बाकि सबी लोग महा ब्रहमजी का सरीर में जगा जगा से निकल गया शस्त्रिय राज़ परिवार के लोग भगवान के दोनों हाद से निकल गया है इसके बाद वाईश समाज के लोग महा ब्रह्म जी के दो जांग से निकल गया है इसके बाद शुद्र लोग अचूत लोग महा ब्रह्म जी के तलवा से निकल गया है ऐसा ब्राह्मन समाज के रहने वाले लोग मानते थे ऐसे बोल करके वासेट भारत दोनों बहनते जी भागवान बुद्ध को बताते हैं भागवान बुद्ध जी ऐसे बात बोल करके ब्राह्मन लोग हम लोगों को डाड़ते हैं तुम लोग कौन हो तुम लोग बाल मुंड़ किये हुए स्रमन है बहुत बड़ा पापी है तुम लोग महा ब्रह्मजी का तालवा से जनम लिये हो तुम लोग किसी लिए ये स्रमन बन गए हो तुम लोग किसी लिए नीच हो गए हो ब्राक्मन जात से जा करके देखिए ऐसे हैं तो आद्मी लोगों का दिमाग में कितना मित्या दृष्टी थे बगवान बुद्ध के समय में बगवान बुद्ध ने बताया वासेट ब्राक्मन लोग वो सारे बातें बोलते हैं उन लोग ही स्रेष्ट हैं, बाकि सारे लोग नीच हैं, ब्राह्मन लोग ही उन्च हैं, बाकि सारे लोग नीच हैं, ब्राह्मन लोग पारिशुद्ध हैं, बाकि सबी लोग अपावित्र हैं, ब्राह्मन लोग महा ब्रह्मजी का बेटा है, महा ब्रह्मजी उल्ट किया हुआ ह बाकि सारे लोग दूसरे हैं ऐसा बोलता है ब्राहमन लोग बगवन बुथ बता रहें थे वासित देखिए ये ब्राहमन समाज को देखिए ब्राहमन समाज में लड़की लोग बड़ा हो जाती है ब्राह्मन समाज में ये इस्त्री लोग ही साधिकर के घर्भवती बन जाती है उसी ब्राह्मन औरत लोगों को बाच्चे मिल जाता है वो औरत लोग अपना बाच्चा लोग को दूद पिलाती है आखों के सामने ये सब को दिकाई देता है समाज में फिर भी ये ब्राह्मन लोग कहता है ब्राह्मन जात के लोग महा ब्राह्मजी के मूँ से निकल गया है बागवान बुद ने बताया सच मुच में ब्राह्मन नाम से इस दुनिया के लोग है तो जो महाब्रह्मजी से महाब्रह्मजी ने बनाया ईश्वर ने बनाया सच्मूच में ब्रह्म है इस संसार में इसा करके बहुत सारे लोग मानते हैं देवताओं को बदनाम करते हैं अगर कोई मित्या विश्वास पे हैं तो जैसे कि महा ब्रह्म जी ने हम लोगों को बनाया इश्वर ने हम लोगों को बनाया ऐसे मित्या विश्वास पे रह करके बात बोल दिया तो पाप मिल जाता है क्योंकि वे लोग पाप करते हैं मित्या बात बोलते इसके बाद भगवान बुद्ध बताए वासेठ ऐसे हैं तो ये समाज में मानो चार प्रकार से दिखाए देता है वो है क्षास्त्रिय परिवार, ब्राह्मन परिवार, वैश्य परिवार, शुद्र परिवार ब्राह्मन मतलब पूजक लोग, पुजारी लोग, शस्त्रिय मतलब राज्य पालने वाले लोग, वैश्य मतलब बिस्नस केति उती करने वाले लोग, शुद्र मतलब जो दुसरों का घर में जा करके नोकरी करने वाले लोग ये इंदिय समाज में भारत की समाज में बहुत जगा मिल गया ब्राह्मन लोगों को भारत की समाज में जो एक किताब थे मनुस्मृति जैसा उसी किताब के अनुसार वेद के हिसाफ से अगर कोई नीच परिवार की लोग ब्राह्मन लोगों का वेद को पड़ लिया तो उनलों का मुँए आग डालना चाहिए कान से सुन लिया तो कान में आग डालना चाहिए पड़ लिया तो जीब निकालना चाहिए ऐसा समाज था भारत में तथा भारत में ऐसा कोई शास्त्री परिवार भी होता है जो प्रानियों को हत्या करते हैं, चोरी करते हैं वे बिचार करते हैं, जुट बोलते हैं, चुगली, गारी, फालतुबाज करते हैं गुस्सा करते हैं मित्याद्रिष्टिक होते हैं लोब करते हैं थाथा कोई ब्राह्मन लोग भी होते हैं हत्या करते हैं चोरी करते हैं गलत काम करते हैं चुगली, गारी, अल्टपाल्टबाद और लोब, क्रोध, मित्याद्रिष्टिक होते हैं तता कोई-कोई वाईश लोग भी होता है, ऐसा गलत काम करने वाले। बगवान बुद्ध बताए वासेट, अब देखिए, वो समाज में चार जात के लोग, कोई-कोई लोग है पाप करने वाले। ये सारे चीज ये जो पाप है ये सब गलत है ये सारे पाप से कोई स्रेष्ट नहीं होता है भगवान बुद्ध में बताया ब्राक्वन शस्त्रि वाईश शुद्र ये चार प्रकार की जात समाज में होता है अगर वे लोग प्राणियों को हत्या नहीं किया तो चोरी नहीं किया तो वे बिचार नहीं किये तो जूट नहीं बोले तो चुगली नहीं करेंगे तो कठोर नहीं बोलेंगे तो अल्तु पल्तु बात नहीं बोलेंगे तो व्यारत नहीं बोलेंगे तो दुसरों को सुख संपात्ती पर लोब नहीं करेंगे तो तता क्रोध नहीं करेंगे तो सम्मादित्य हैं तो बताया पुन्यों अन वासिट वो चार जात के लोग सच मुझ में धार्मी खें कुशल पुन्य करते रहते हैं श्रेष्ट होता है वासिट ये चार जात में पुन्य करने वाले लोग भी होते हैं तथा पाप करने वाले लोग भी होते हैं ये देख देख के ब्राह्मन लोग बताते हैं हम लोग हिस्रेष्ट हैं बाकी लोग नीच हैं हम लोग उंच हैं बाकी लोग उंच नहीं हैं हम लोग पावित्र हैं बाकी लोग अपावित्र हैं हम लोग महा ब्रहम जी के मुझ से निकल गए बाकी लोग बाकी बाकी जागा से निकल गए हम लोग महा ब्रहम जी का दहेज हैं बाकि लोग ऐसे नहीं ऐसे करके बोलते हैं बागवान बुद्ध ने बता है वासेट वो शास्त्रिय ब्रहमन वाईश शुद्र ये चार जात के लोग आ करके बुद्ध सासन में आता है आ करके चीवर पहनते हैं पहन के सील सुरक्षा करते हैं तथा आकान नाग जीव सरीर मन इंद्रिय सांथ करता है चार सत्रिपठान में मन लगा के सरीर मन वानी को सांथ करता है 37 बोधिपाक्षिक धर्म को बढ़ाता है थथा गंदी की को मिटा के उत्तम आरश अत्य को प्राप्त करके सभी दुख से मुक्त होते हैं अब देखिए ये धर्म की रास्ता पे कोई भी जात का कोई भी फरिवार के कोई भी लोगों को आगे बढ़ सकता है स्रेश्ट हो सकता है बगवान बुद्ध ने बताया वही लोग ही स्रेश्ट होता है जो सारे दुख से मुक्त होते हैं चार जात से वे लोग ही स्रेश्ट हो जाते हैं उत्तम होता है पवित्र होता है इसके बाद भगवान बुद बताए वासेट आप देखिए ये कोसल राजा के बारे में ये कोसल राजा ततागत भगवान बुद को कैसे पहचानते हैं वो भगवान बुद के बारे में बोलते हैं ये ततागत भगवान बुद साथ के परिवार से आकर के चीवर पहन लिये है अनुत्तर है उत्तरीतर है ये साथ क्य परिवार के लोग कपिलवस्तु शहर के लोग हैं कपिलवस्तु शहर के लोग कोसल राजा को देखने के बाद तुरांत आसन से उठते हैं कोसल राजा के पास जा करके नमन करते हैं इज्जत करते हैं दिखिए वासएट ऐसा के लोग राजा को इज्जत करने पर भी राजा बहुत ही इज्जत करते बगवान बुद्द को दूर से ही राजा बगवान बुद्द को नमन करके आते हैं सुजातो सुमनो गोतमो विज्जातो हमस्मी अरे ये स्रमन ततागत बगवान बुद्धत कितना सुंदर जनम हुआ मेरा जनम तो एकदम बेकार है बलो समनो गोतमो दुबलो हमस्मी ततागत बगवान बुद्धत कितना बल्शाली है लेकिन मैं दुर्बल हूँ ततागत बगवान बुद महेशा की होता है बहुत भाग्यवान होता है मैं तो अलपेशा की उतना भाग्य नहीं हूँ ऐसे करके कभी कभी कोसल राजा ततागत बगवान बुद को नमन करते है बगवान बुद्ध ने बताया वासेट ये कोसल राजा धरम को ही इज़त करते हैं धरम को ही सत्कार सम्मान करते हैं धरम के हिसाब से हैं धरम के चलते कोसल राजा इसा इज़त करता है अगर आप भी बगवान बुद्ध की रास्ता पे जाएंगे तो अपना सरीर मानवानी सांत करेंगे तो आप भी ततागत बगवान बुद्ध की रास्ता पे जाकर ग्यान प्रैक्टिस करेंगे तो सबी लोग आपको नमन करते हैं लेकिन आपका सरीर को नमन नहीं करते हैं बलकि आपके पास जो ग्यान है आचरन है उसी ज्ञान को नमन करते हैं ये गंद की सरीर को नहीं बागवान बुद्ध ने बताया वासेट आपलों याद रखिए धम मेव सेटो जनेतास्मिंग दिठेव धम में अभिसांपरायच इस जनम में तथा अगल जनम में भी संसार के रहने वाले सारे मानों को देवता को सबको स्रेष्ट होता है सिर्फ धरम धरम ही इसी जनम अगल जनम सारे जगा पे स्रेष्ट होता है ऐसे हैं तो याद रखना चाहिए हम लोग की रूप से स्रेष्ट नहीं होते हैं हम लोग आवाज से हम लोग महा नहीं होते हम लोग यस्कीर्थी से उत्तम नहीं होते तता धन से भी नहीं सुख संपत्ती से भी हम लोग उत्तम नहीं होते हैं हम लोग उत्तम होगा तो होगा सिर्फ धरम से स्रेष्ट होगा तो जरूर स्रेष्ट होगा सिर्फ धरम से भगवान बुद्ने बताया जनम अगले जनम दोनो जनम में स्वेष्ट होताय सिरिफ धरम तो भगवान बुद्ने बताया वासेट्थ किसी भी ब्याक्तिको अगर बिना हिलने वाली स्रद्धा हेतो स्रद्धा निविठ्था उसी स्रद्धा स्रद्धा दिलतक आगया तो मतलब जड़ा आया हुआ स्रद्धा है तो जड़ा आगया स्रद्धा disabilities not ऐसा कोई दृड़ श्रद्धा है तो ऐसा कोई श्रमन या कोई ब्राह्मन कोई देवतक कोई किसी को भी कभी भी नहीं हिला सकता है वो इसा स्रद्धा है तो उसी में सबसे स्वेष्ट होता है अरहंत लोग भगवान बुद्ध ने बताया वासेट वो जो ब्राहमों लोगों ने जो बताया बात अरहंत लोगों को तो कह सकता है वो कैसा है मैं भगवान बुद्ध की बेटा हूँ, भगवतो पुद्धो हमासमे मैं भगवान बुद्ध की दिल से जनम लिया हूँ, और से पुद्धो मैं भगवान बुद्ध की उत्तम श्री मुख से जनम लिया हूँ, मुखतो जातो मैं धरम से ही जरम लिया हूँ धम जातो मैं धरम से ही बन गया हूँ धम निठितो मैं धरम का दहिज हूँ धम दाया दो ऐसा बोलना है तो अरहंत लोगों को ही कह सकता है क्यूं? वे लोग भगवान बुद्ध पुतिश अधा से ही धरम की रास्त पे जाकर के सब ही दुख से मुक्त हो गये हैं अब देखिए बगवान बुद्ध ये क्या समझाते हैं मानों को? बगवान बुद्ध समझाते हैं इस जनम तता अगले जनम दोनों जनम में सिर्फ धरम ही स्रेष्ट होता है बागी कुछ जादपात, सुन्दर कुरू, आमीर गरीब, तता बलवान दुरूबल ये कुछ भी नहीं सिर्फ धरम ही स्रेष्ट हो जाता है ये लोक के बारे में, धर्टी के बारे में भगवान बुद्ध की जानकारी, भगवान बुद्ध की ज्यान, आस्चरह कमाल है भगवान बुद्ध जो कुछ बताता है, और किसी को खोज भी नहीं पाता है इतना ही गहरी ज्यान उनके पास है उनके पास एक ज्यान है, लोक विदू लोक के बारे में संपून रूप से जानकारी उनके पास है अभी तक विज्ञानिक लोग सुरू में हैं कुछ अच्छा से खोजा तक नहीं आज कोजता है कल बदल जाता है लेकिन जो बगवान बुद्ध ने अड़ाई हजार साल पहले जो कुछ बताया अभी तक वो सत्य है भगवान बुद्ध ने बताया वासेट बहूत ही समय जाने के बाद ये लोक ये धर्ती नश्ठ होता है ऐसे है तो ये धर्ती नश्ठ होना आजकल होता है क्या नहीं बहूत ही दीर्ग समय जाने के बाद ही ये धर्ती नश्ठ होता है ऐसे हे तो ये सूरज, चांद, इत्याद, साउर, मंदल ही नस्ट हो जाता है उसी समय इस धर्ति प्रहनवाले सारे प्रानी आभसर ब्रह्मलोक में जाकर के प्रकास बन जाता है प्रकास बन जाता है मतलब उसी जगा पे उन लोग का विज्ञान है सब कुछ है लेकिन उन लोग दिकाई देता है प्रकास जेशा आभसर ब्रह्मलोक में ये भुये नसत्ता आभसर समवत्ति का होंती ऐसे हे तो ये धर्ति नश्ट होने के बाद सारे प्रानी सांपूर्ण सुरूप से खतम नहीं होता है उसी समय जिस जगा पे जाना चाहिए उसी जगा पे वे लोग जनम लेते हैं सबी लोगों को है मानसिक सरीर मनो काया सबी लोग प्रीती अनुभाव करते हैं पीती भग का अपना सरीर से प्रकास निकालकी निकालकी रहते हैं सयाम पभा आस्मान में गुम्ते गुम्ते रहते हैं अंतलीक खचारा वे लोग बहुत सुंदर हैं वे लो बहुत ही दीर के समय तक जेवन बिताते हैं बहुत ही समय जाने के बाद ये प्रितिवी फिर बन जाता है इसका मतलब ये प्रितिवी इत्यादी सारे ग्रहे वापस बन जाता है उस समय वो आभास्तर सरीर जो पाया वो यसा प्रानी जो लाइट जेस रहता है ये लोग उसी जगा से चन होके ये धरती पे आता है उस समय सुरज चांद कुछ नहीं है सुरज चांद नहीं होने के कारण दीन राथ महीना कुछ नहीं है ऐसे है तो ये ग्रहतार का कुछ नहीं है उसी समय कोई सानी का दशा है या सुक्र का दशा है मंगली दशा है ऐसा कुछ दिकत उसमय नहीं थे ये बाद में नया बन गया है सब चीज इन लोग अंधकारे अंधकार में आकर कि गुमते गुमते धर्ती पे आ जाता है इन लोग धर्ती पे गिरने के बाद धर्ती दिकाई देता है जो अच्चा से बनाया हुआ दही जैसा दही बन गया जैसा धर्ती दिकाई देता है वे लोगों को इसके बाद ये लोग और तोड़ा नजी दिखा करें देखते हैं देखने के बाद वो दही जैसा दर्ती से धमक आने लगता है इसके बाद एक सोचता है ये खेसा होगा ऐसे सोचके अंगुली से थोड़ा सा लेकर के जीव में लगा देता है जीव में लगाने से इसको पुरा रस मिल जाता है पुरा आसकत होता है पुरा टेस्ट इसके बाद वो क्या होता है उसी रस पे आसकत होने के कारण उस पे गुस जाता है गुस के क्या करता है और और अंगुली से लेकर के जीव में लगाता है ये देख करके जो रहते हैं दूसरे लोग ये लोग भी क्या करते हैं ये लोग भी हूर हूर के अंगल से लेकर के वो दही जैसा मिट्टी मूँ में डालता है इसके बाद सबी लोग ये रस पे आ सकत होता है देखिए अभी भी ऐसे होता है ना तुरांच कुछ मिलने का सबी लोग जीव में तोड़ा लगा के देखता है तोड़ा ना के पास अगर कुछ खेला या फाल या कुछ भी तुरांच दे दिया तो तुरांच सुंगता है या जीव में डालके देखता है वही याद है तब ही तक इसके बाद ये लोग ये पृत्वी का रस लाड़ू जैसा बना बना के बना बना के काते काते रहते समय धीरे धीरे वे लोगों का सरीर का प्रकास चन हो जाता है एसा कुछ समय जाने के बाद फिर सुरज एवां चांद प्रकट हो जाता है दिखाई देता है उसके साथ साथ दीन राद बन जाता है और महीना ये साथ बन जाता है बहुत समय जाने के बाद वे लोगों का सरीर बहुत मुलाइम थे फिर लाइट तालाइट चृतम हो गए इसके बाद सरीर धीरे-धीरे कठोर हो जाता है अबी उन लोगों का सरीर से निकल वाली सारे प्रकास कठम सरीर कठोर हो गया सुरज का प्रकास दरति प्याने के बाद एक दुसरी से दिखाई देता है कौन सुंदर है कौन कुरूप है सुंदर लोग कुरूप लोग को कहता है देखो तुमारा सरी केसा है देखो मेरा सरी केसा है ऐसा बोल के लोगों का मन में अहंकार घमंड उत्पन होता है ऐसे अहंकार घमंड उत्पन होने के कारण पृतिवी का रस पृतिवी का टेस्ट दीरे-दीरे कतम हो जाता है इसके बाद वे लोग अफसोस करने लगता है अरे ये धर्ती में धर्ती पे पहले कितना टेस्ट था कितना रास्त अच्छा था कितना बहुत अच्छा स्वाध था लेकिन आप कुछ नहीं है बागवान बुद ने बताया इसलिए अभी भी लोगों को कुछ खाने के लिए मिल गया तो तुरांद बोलता है वाँ बहुत अच्छा टेस्ट है क्योंकि वो पुराना आदत है उसी आदत से अभी भी लोग कहता है कुछ अच्छा काने के बाद बहुत अच्छा लगा हम लोग नहीं जानते थे फिर भी हम लोगों को ऐसा सारी मिला हुआ होगा हम लोग उस समय होते होंगी क्या पता अभी भी देखिए आप लोग अगर अभी से 20, 30, 50 साल पहले आपका घर में कोई कान वना कोई बना दिया तो चाहे दाल आठा करोटी या बहात कुछ बना दिया तो कितना धमक ती थे अब घर में चपाती दाल वगेर बनाते से उतना धमक तो नहीं है सबजी बनाते कोई धमक नहीं है दीरे दीरे आदमी का मन गंद होने की कारण धर्ती का रस नस्ट होजा होते रहता है ये पुरत्वी का रस चन होने के बाद वे लोग फिर कोज रहा है कानी के लिए क्या मिलेगा इसके बाद इस धर्ती पर उसमे जनम लेता है धरती का फापड उसी का नाम भूमि पापड ये एक मसरुम जेसा मसरुम जात का है भूमि पापड ये तोड़ा सा मद जेसा एक रोटी जेसा मद जेसा टेस्ट है रोटी जेसा है भगवान बुद्ध में बता ये एक दा मद का प्लेट जैसा है ये लोग काने के लिए लेता है बहुत टेस्ट है ये काना सुर करने के बाद सबी लोग उनका सरीर और खटोर हो जाते हैं कोई-कोई लोग सुन्दर दिखाई देता है कोई-कोई लोग और और खुरूप दिखाई देता है ऐसा एक दुसरे से अलग प्रकासे देखने से बताता है आप देखो मेरा सुन्दर कितरा है देखो तुमारा, तुम से गयादा मैं सुन्दर हूँ बागवान बुत ने बता है, उसी आदद अभी भी है उसी आदद से अभी भी लोग तुरांत अपना सारी देख करें दुसरा का सारी देखता है देख के तुरांत सेटिंग करता है उसका बाल से गयादा मेरा बाल अच्छा है उसका आख से गयादा मेरा आख अच्छा है उसका बोड़ी से गया था मेरा बोड़ी अच्छा है उसका नाक से गया था मेरा नाक अच्छा है ऐसा करें कि आज कल भी लोग एक दूसरे से उसी आदत से देखता है अहंकार घमान से उसी समय जो लोग भूमी पापड काते काते एसा खटोर होने के कारण दीर दीर उनलों का हंकार गमान बढ़ गया एसे बढ़ने के कारण भूमी पापड चन हो गया फिर वे लोग खोज रहेते अब क्या काएंगे खोज की खोज की रहेते समय एक लती देखा धरती से निकला हुआ लती ये जैसा तेसा लती नहीं है ये लती का साकता है ये लती का नाम है बदालता लती वे लोग तुरन देखने के बद खाने लगता है काने से काने से वे लोगों का सरीर और खटोर हो गया और प्रकट हो गया और दिखाई देने लगा एक दूसरे का सरीर एस बहुत समय काने के बार बदालतालाती भी चन हो गया इसके बाद वेए लोग बहुत दुख हो गया अरे हम लोगों को एसा ऐसा प्रकार की कानओ हम लोग का आए थे लेकिन सब चन हो गया बगवान बुत ने बताया आज भी उसी आदत से लोग कहता है कोई दुख आ गया तो लोग कहता है अरे आरे हम लोगों के एसा ऐसा सुक था एसा एसा संफाती था सब खतम हो गया एसे बोल बोल के चिल्ला उल्ला के लोग पश्टा थे उसी आदत से अभी भी भगवान उतने बताया एसे होने के बाद वे लोग फिर भी खोज रहा हैं क्या काने का है दिखाई देता है एक चावल, साली चावल उस समय वो साली चावल बिना चिलका का है चिलका है यह नहीं चावल में बहुत सुगंद, बहुत धमकता है सबी लोग क्या करता है, वो चावल लेकर काना सुर कर देता है सुबा भी जाकर के चावल काना सुर कर देता है साम में भी जाकर के चावल काता है फिर दूसरी दिन सुबा जाकर के चावल काता है तोड़के फिर साम में भी जाकर जहाँ चावल वहाँ जाकर काता है इसके बाद दिखाई देने लगा इस्त्री सरीर अच्छी तरह से दिखाई देने लगा तता पुरुष का शरीर भी अच्छी तरह से दिखाई देने लगा इन लोग पहचान गए ये इस्त्री है ये पुरुष है इस्त्री को देखने के बाद था इस्त्री पुरुष को देखने के बाद राग उत्पन हो गया काम की विचार उत्पन हो गया उत्पन होने के बाद वे लोग काम भोगने लगा काम वासना में रक्त हो गया ये देखने के वाद दूसरे लोग बताया तुम लोगों को पागल है किया क्या कर रहा है ये ऐसे करें कि मीट्टी से मारते थे पत्थर से मारते थे ये सूत्र उपदेश में है बगवान बुद्ध ने बताया उसी आदत से आज कल भी लोग साधी करते समय दोनों कपल को आज भी मीट्टी से मारता है उस समय भारत में थे ये सारे आदत अभी भी कोई-कोई लोग पूल से मारता है पानी से मारता है गंद पानी से मारता है लल्ली से मारता है उसी आदत से एसे इस्त्रिपुरु संबंध होने के बाद वे लोग क्या करता है? इन लोग मारता है वे लोग गाउं में नहीं आता है दूर जाकर के घर द्वार बना के रहता है क्यों? गाउं में नहीं आ सकता है मारता है एसे दोनों दोनों मिलकर के अपना अपना घर बना के दूर में जाता है इसी प्रकार से गाउं का निर्वान गाउं का निर्मान सुरुआत हो गया ऐसा बहुत समय जाने के बाद घर दुआर बना के गाउं में जो रहते हैं उसी परिवार में से कोई एक लोग सोच ने लगा मैं रोज सुबा साम जाकर के ये चावल काते आना पड़ता है इसलिए हम कुछ दीन के लिए एकी बार चावल को काट के लेके आऊंगा ऐसे करें के तीन चार दीन के लिए चावल काट के लेके आया दूसरी दीन बगल वाला घर का आदमी आकर के पूचा चलो चावल काने के लिए ये बता है नहीं जाएंगे पूचा क्यूँ बता है हम दो तीन दीन के लिए चावल लाया इसके बार वो सोचा बाप पर बहुत असान तारीका ये खोज लिया मैं भी ऐसे करूंगा ऐसे करें के वो भी दो तीन दीन के लिए चावल लेके आया एसे चावल काट के लेके आने से क्या होता है जहाँ चावल का पेड़ था वहाँ फिर चावल जनम नहीं लेता है इसके बार जहाँ चावल का पेड़ था वहाँ चावल नहीं है धान बान गया धान का उत्पादन शुरू हुआ धान मतलग चिल्का के साथ चावल चिल्का भी है एह लोग मिलकर के बाचित क्या देखो हम लोग का जीवन को क्या हो गया कहां थे हम लोग हम लोग को मनों में सरीर थे आस्मान में गुमते थे सारीर से प्रकास निकाल के निकाल के रहते थे इसके बाद हम लोग ये धर्ती को जीब से चाटके चाटके कान जरुआत किया इसके बाद हम लोग का सारीर का प्रकास चन हो गया दीरे दीरे पृत्वी का रस खतम हो गया इसके बाद बू में पापड़ बू में बं गया अंत में वो भी खतम हो गया इसके बाद बदालता आ गया बदालता लाती भी फिर खतम हो गया इसके बाद साली चावल ला गया वो भी खतम हो गया इसके बाद आभी सिर्फ धान है वो भी चिलका के साथ पहले जैसा अच्छा से जानम भी नहीं लेता है चावल ये धान इसलिए हम लोग एक काम करेंगे हम सबी लोग मिल करके हम लोग का गहर के बगल बगल में गेरा बना के हम लोग अपना अपना जगा अलग करेंगे तो आप इसी जगा से रोज खाईए चावल लाग के द्धान लेके जाए एसे किरके सीमा सुरुआत किया एसे किरके लोग बोल लग ये मिरा जगा है वो तुम्हारा जगा है ऐसे करके अलग-अलग-अलग करके सबी लोग सीमा बना दिया यह शुरूआ थे अब क्या हुआ उसी जगा पे कोई एक था उसको लोग जादा है यह सोचा मेरा जगा वो ऐसा ही रहे रहने दे मैं जाकर उसी का जगा से चोरी चुपके जाकर के धान काटके लेके आँगा ले आकर के खाऊंगा ऐसे सोचके धान चोरी करके लाते समय पकड़ा गया ए रुको तुम चोरी किया ना वो बताए जी हाँ हम चोरी किया तुम को एक जगा दे दिया ना तुम उससे कुछ सोजाओ ऐसे कभी मत करना वापस ऐसे करें करें चोड़ दिया दूसरे दिन भी ऐसोचा उसी जगा का उसी आदमी का खेत में गया तो पकड़ा जाएगा लेकिन दूसरा का गया तो कौन पकड़ेगा ऐसे करें कि दूसरा का खेती में जाकर कि धान चोरी किया वो भी पकड़ा गया बता है तुमको खल भी बता है ना इसे नहीं करने के लिए तुम आज भी चोरी किया फिर कभी वेसे मत करना अगर किया दो दंड दें देंगे तीसरे दिन का सोचा ठीक है उसी दोनों आदमी का खेत में नहीं जाएंगे लेकिन और किशे का खेत में जाएंगे ऐसे जा करके चोरी करते से वो पकड़ा गया बता है रुको तुम बात नहीं मानता है ऐसे बोल करके पत्तर से मारा और एक डंटा से मारा और और चीज से उसको मार दे लोग मिल करके इसके पास सभी लोग मिल करके बात चित किया मीटिंग किया अभी हम लोग क्या करेंगे अभी हम सभी लोग का मान में गंद की उत्पन हो गया है सभी लोग का मान में चोरी करने का मान ना गया है इसलिए एक दूसरे से लड़ाई करना सुरू कर देता है जूट बोलता है इसी प्रकार के गया तो बविसे में आच्चा नहीं होगा इसलिए हम सबी लोग मिल करके आच्चा कोई सबी लोगों का मुखिया बनाना चाहिए उसी को सारे काम दे देंगा उसको दंड देने का हक है अगर चाहिए तो भगा भी सकता है सारे फैसिल्टीज उसको दे देंगे वो हमारा मुखिया बन जाएगा हम सबी लोग जो मुखिया जी को दान काटता उससे काटके हम लोग उसको दे देंगे सब नहीं तोड़ तोड़ दे देंगे वो ही हम लोग का मुखिया ही रहेगा इसके लिए लांबे, सुन्दर, बुद्धिमान अच्चा कोई होना चाहिए सधारन, निर्ने लेने वाले ऐसा करके सबी लोग सम्मत कर लिया सबी लोग सांकल्प लेकर के महा सम्मत नाम से एक मुखिया को बनाया उसका नाम महा सम्मत महा सम्मत मतलब सबी लोग सम्मत होके बना दिया है मिलकर के बना दिया अंत में उसी महा सम्मत सारे जमीन का मुखिया बन गया वो राजा बन गया खिती का राजा बन गया इसलिए उसका नाम आगया शत्रिय, खेतान अधिपती ती खत्यो, सारे खेतों का अधिपती होने के कारण शत्रिय हो गया, तथा और धार्मिक हो गया, दुसरे लोग कुस करवाने वाले राजा बन गया, इसलिए बताता है धम्मेन परे रज्यती ती राजा, इसी प्रकार पुराना दुनिया में जात का सुरुवात हो गया, खुल का सुरुवात हो गया, एसे बोलकर बगवान बुद्ध ने बताए वासेट है, लेकिन इस जनम में तथ आगले जनम में सबी चीजों में सिस्रेष्ट होता है सिर्फ धरम, बागी कुछ नहीं, इसका अधबागवान बुद्ध ने बताया, ये लोगों में से कोई-कोई लोग थे, आपना चीज पर जो कोच उस पर पसंद नहीं थे, बोलते थें, अरे ये लोग नीच विचार वाले हैं, जूट बोलने वाले हैं, चोरी करना सुरू किया है, हम लोगों को ये क्या हुआ, हम लोग कहा थे, लेकिन कहा आ गया, ऐसे सोच के रिखे, आद भी लोगों को ये काम पर पसंद नहीं हुआ, वे लोग गाओं को त्याक कर दिया, जंगल में जाकर के, अखेले अखेले खुटिया बना के, रहने लगा, खाने के लिए सिर्फ एक बरतन लेकर के गाओं में आता है, आकर के, बिक शाटन करके, भोजन लेकर के वापस, जंगल में जाते हैं, गाओं के लोग बात करने लगा, ये क्या है, ये लोग गाओं को किसे लिए छोड़ दिया, पूचा, वे लोग बताया, हम लोग पापी नीच गंदगी को दूर करते हैं, उसी नाम से उन लोगों का नाम आ गया, ब्राख्मन, इसका मतलब, पापी अकुसल विचार को बहर कर दूर करने वाले, मतलब, पापी अकुसल धरम को भश्म करने वाले, ब्राख्मन है, इसके बाद आदमी लोग देखे हैं, यह लोग क्या करते हैं, देखा है, वे लोग बैटके, पैर जुका के, आँक बांद करे के, क्या करते हैं, वे लोग भावना करते हैं, ध्यान करते हैं, वे लोगों को एक नाम आगया, इसके बाद दुसरा नाम, जहाएका, ब्राख्मन लोगों को और एक नाम आगया, जहाएका, लेकिन सभी लोगों को जंगल में जाकर के, ध्यान नहीं कर पाता है, कोई कोई लोग कर सकता था, जो नहीं कर सकते हैं, यह लोग क्या किया, दिरी दिरी जंगल को त्याक करके, गाउं की सीमा में आकर के, कुटिया बना दिया, बना के, आस्मान देख करके, तारा देख करके, गीन के, नक्षास्त्र बना दिया, जोतिस बना दिया, पेड़ पाउदा देख करके, दवा हुआ लिखना सुरुवात किया, इसके बाद आदमी लोग देख लिया, ये लोग क्या करते हैं? दिहान नहीं करते हैं? साधना नहीं करते हैं? इसलिए ये लोगों को और एक नाम आ गया, दिहान नहीं करने वाले, अज्जाय का, इसी प्रकार ब्राक्मन समाज बन गया. एसे नहीं है, तो ये देवता महा ब्राम जी बनाया का बात नहीं है. बगवान बुद्ध ने बताए वासेट उसी प्रकार ये ब्राह्मन समाज आ गया धरम के आनुसा एसे नहीं है तो ये ब्राह्मन और किसी का बनाने की बात नहीं है धरम से ही वे लोग स्रेष्ट हो गया उसी जगा पे और और लोग थे वे लोग राजपाट नहीं किये ध्यान साधना भी नहीं किये घर द्वार बना के खेती उती करके अपना गाई वागेरा समहाल के तथा बिसनस करते करते व्यापार करते रह गये ये लोग कई प्रकार के कारमानत करने लगे इसलिए वे लोगों को नाम मागया वैश्या बगवान बुद्द ने बताया वासिट उस वैश्य परिवार के लोग उसी प्रकार जनम हुआ है धरम से ही ये सब होता है बलकि कोई ईश्वर या कोई ब्रह्म बनाया नहीं इसलिए इस जनम में थाथ अगले जनम में सिर्फ धरम ही स्रेष्ट होता है बगवान बुद्द ने बताया वासिट चाहे का शस्त्रिय हो चाहे ब्रह्मन हो चाहे वैश्रे हो चाहे सुद्र हो ये कोई भी हो सकता है जो कोई सरीर से दुशकरम करके वानी से दुशकरम यानकी पाप करके मन से दुशकरम पाप करके मित्या दृष्टिक होके मित्या विश्वास की ओर से जाकर के रहके रह गया तो वे लोग मरने के बाद नरक में चाल जाता है नरक में जाने के लिए कभी दिखता नहीं कौन सा जात है, कौन सा परिवार है कौन सा खुल है इसके बाद भगवान बुद्ध ने बताया वासिट चाहे वो शस्त्रिय हो सकता है चाहे ब्राह्मन हो सकता है चाहे वाइश्य हो सत्रा है चाहे वो शुद्र हो सकता है कोई भी हो सकता है जो कोई सरीर से सुभ करम करेंगे तो यान की पुन्य करेंगे तो वानी से पुन्य करेंगे तो मन से पुन्य करेंगे तो सरीर मन वानी से अच्चा करम करेंगे तो सम्मा दिठी में रह गया तो सही विश्वास की ओर से रह गया तो वे लोग मरने के बाद सुक मिलने वाले स्वर्ग में जनम लेते हैं स्वर्ग में जनम लेने के लिए भी जात पात का कोई भेद भाव नहीं होता है और ततागत ने बताया चाहे वो सास्त्री हो चाहे वो ब्राह्मन हो चाहे वो वाईशी हो चाहे वो सुद्र हो ये कोई भी सरीर से दुश्करम करेंगी तो कोई कोई लोग सरीर से पुन्य भी करता है वानी से पाप भी करता है वानी से पुन्य भी करता है था था मन से पाप भी करता है मन से पुन्य भी करता है ये लोग लेकिन पाप और पुन्य विश्वास करके सम्माद दिठी होके सही दृष्टी बनाके ये लोग सम्माद दिठी तता मित्य दृष्टी दोनों मिलाके मरने के बाद सुक दुख क्वाले जगा पे जनम लेता है यान की मनुष्य लोग में इसके बाद बगवान बुद ने बताया है शास्त्रिय हो सकता है ब्रामन हो सकता है वाईशे हो सकता है शुद्र हो सकता है ये कोई भी सरीर से सांथ हो गया तो वानी से सांथ हो गया तो मन से सांथ हो गया तो आरे रास्ता अपनाया तो आरे रास्ता अपना के सारे दुखों कतम करके निर्वान को प्राप्त हो गया तो वे लोगों का आरहांत कहते हैं दुख से मुक्त हो गये हैं ऐसे हैं तो अच्छी तरह से समझ में आता है हर जनम में दरम ही स्रेष्ट होता है दरम ही उत्तम होता है और कुछ नहीं भगवान बुद्ध में बताया आप देखिए वासेट ये सनंकुमार महा ब्रह्मजी भी भगवान ब्रह्मजी का नाम क्या बताया है सनंकुमार सनंकुमार महा ब्रह्मजी भी भगवान बुद्ध के बारे में ये बात बताया अगर जो कोई गोत्र का जात का खोज के-खोज के गया तो सारे जनता में श्रेष्ट होता है सस्त्रिय वन्शिक लोग लेकिन देवमानों से श्रेष्ट होता है विज्जाचर्न संपन गुंसे युद्ध देवमानों का स्रेष्ट है तता हागत भगवान बुद्ध भगवान बुद्ध ने बताया पुन्यवान वासेष्ट है सनंकुमार महाब्रह्मजी वो जो बात बताया है वो अच्छी तरह से बताया है सुगीता गलत से बताया नहीं ने दुग गीता वो खल्यान की भाशिता है सुभाशिता वो गलत बात नहीं है ने दुग भाशिता वो आरत की बात थे अत्तसंगिता अनत की बात नहीं ने अनत्तसंगिता मैंने वो बात को मान लिया मैं भी बताता है वो सही है ये सारे प्राणियों को देख लिया तो, गोत्र जात्पात देख लिया तो, सब स्रेष्ट होता है, शस्त्रिय वांसिकलो, लेकिन सारे देवमानों में से स्रेष्ट होता है, तथा अगत भगवान बुद्ध, भगवान बुद्ध ने ये सूत्र उपदेश, ये सूत्र जनम में सबसे श्रेष्ट होता है, सबसे उत्तम होता है धर्म दुसरा कारण है ये संसार की जो प्राणी, माना, कोई भी धर्ति नस्ठ होने के बाद भी फिर बन जाने का थरीका भगवान बुद्ध ये सब कुछ विशेष ज्ञान से ही बताए है उन्होंने ध्यान करकी उसी विशेष ज्ञान से ही बताए है आजकल बहुत सारे लोग यांत्रसूत्र की मदद से नाल्स की मदद से ये सबी लोग ये सूर्य चांद तार का देख करकी अलग अलग प्रकार की बाद बोलत रहता है सबी लोग लड़ डुकाना जैसा विग्यानिक लोगों का बाद तुरांत विश्वास करते है लेकिन भगवान बुद्ध अड़ाय हजार साल पहले इससे भी आगे बाद बताए लोग विश्वास नहीं करते है लोग सोचते हैं भगवान बुद्ध मतला कोई नोमल आद्मी है बड़ा नहीं है माना है ऐसे लोग सोचते हैं इतना ज्यान किसको जान पाएगा लेकिन भगवान बुद्ध की ये सुंदर उपदेश से समझ में आता है इस जनम तता अगले जनम में सबस्रेष्ट होता है धरम अगर हम लोगों का जीवन में भी कभी भी स्रेष्ट हो गया तो स्रेष्ट होता है सिरिफ धरम ऐसे है तो हम लोग जो कुछ करना है तो धरम करना चाहिए धरम नहीं धार्मिक से ही जीवन बिताना चाहिए, अधार्मिक से नहीं ये सूत्र अग्गान्य सूत्र है ये सूत्र अच्छे तरह से आपको सुनने में आ गया ये भगवान बुद्ध अच्छे तरह से बताया इसी सूत्र के अनुसार अच्छे समझ में आता है ना कोई ईश्वर, ना कोई ब्रह्म, ना कोई देवता ये धर्ती बनाया है हेतू कारण से ये सब कुछ होता है सुरु सुरु में हम सबी लोगों का सारी प्रकास जेसा था समय के अनुसार बदल गया फिर धीरे धीरे भगवान बुद्ध की उपदेश की अनुसार धीरे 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 उम्र कतम हो रहा है उम्र कतम होने का कारण क्या है मन गंद होना, मन गंद होने की कारण उम्र कतम होते जा रहा है भगवान बुद्ध निरंतर बताये हैं अविध्या से बंदन होके, तृष्णा से, इच्चा से बंदन होके, रहने वाले मानो का, प्रानी का अंत नहीं दिखाई देता है, अविज्या नीवर नानं, सत्तानं, तन्हा, संग्यो जनानं, पुब्बा कोटिन पन्यायति, इसलिए हम लोग के सूत्रु पदेश को अच् समझना चाहिए, समाज के हम लोग समझना चाहिए, इस जनम तता अगले जनम, दोनों जनम में सबसे स्रेष्ट होता है धरम, इसलिए ये बात, आप हम सभी लोगों को जीवर में उतारके, सभी लोगों को तम चार आरशत्य प्राच करने का भाग्य मिल जाए, सादू, साद भाग्य मिल जाए, सादू, सा घर्धा जय चार आरशत्य अद विस आरशत्य जनम, जाभी मिल जनम त समझना प्राशत्य जनम, जिस जो प्रिया दिए प्राश्त्